नमस्ते भारत, मैंने वीडिया को सुभेदार मेज़ाओ मानत कैप्टें योगेंदा सिंग्यादव की काहनी बताने के लिए बनाया है योगेंदा सिंग्यादव भारते सेना के विर्ता पूरासकार प्राप गेनेरियर है उतर प्रदेश के बुलंद शहर में हुआ उतर प्रदेश के बुलंद शहर के औरंगाबाद अहीर गाव में एक विनम्र परिवार में एक लड़के का जन्म हुआ जिसका नाम योगेंदा सिंग्यादव था साधारन संसाधनों और उच्च आत्माओं के साथ उसने अपने प्रारंबिक वर्ष परिवार की गर्मजोशी और गाहों के सरल जीवन के बीच बिताए मा, एक दिन मैं आपको गर्व महसूस कराऊंगा मैं कोई मजबूत और सासी बनूंगा योगेंद ने स्थानीय स्कूल में पढ़ाई की जहां उनके शिक्षकों ने उनमें एक अद्वितिय प्रतिभा और डिर्स अंकल्प देखा मैं अपने देश की सेवा करना चाहता हूँ मैं अपने लोगों की रक्षा और सम्मान करना चाहता हूँ योगेंद के सेना में शामिल होने का निर्नए एक गहरे देश भक्ती और फर्ग बनाने की इच्छा से प्रेरित था वर्ष 1999 था और कारगिल युद्ध बढ़ाक उठा था अथारा ग्रेनेडियरों के हिस्से के रूप में योगेंद सिंग यादव ने अतुलनिय साहस दिखाया भयन कर चोट लगने के बावजूद उन्होंने टाइगर हिल की खतरनाक चोटियों को दुश्मन की भारी बोली बारी के बीच चड़ाई की उस दिन उनके कारियों ने युद्ध की दिशा बदल दी जिससे भारत को एक महत्वपूर्ण जीत मिली परमवीर चक्रभ भारत का सर्वोच सेन्य सम्वान है जो सबसे उज्जवल बहादुरी या दुश्मन की उपस्तिती में किसी साहसिक या प्रमुक कार्य के लिए दिया जाता है ग्रेनेडियर योगेंद सिंग यादव 19 साल की छोटी उम्ड में इस प्रतिष्टित पुरसकार के सबसे युवा प्राप्त करताओं में से एक बन गए सेवानिवरिती केवल एक शब्द है मेरा दिल अभी भी मेरे देश के लिए धड़कता है मैं अगली पीडी को प्रेरित करने और अपने साथी वयोवरिधों का समर्थन करने की कोशिश करता हूँ मेरा काम अब ये सुनिश्चित करना है कि हमारे सैनिकों के बलिदानों को कभी भुलाया ना जाए योगेंद का परिवार उनकी ताकत का स्तम्भ है उनका अटूट समर्थन उनकी साहस और धैर्य का स्रोत रहा है आज ग्रेनेडियर योगेंद सिंग यादव बुलंद शहर में रहते हैं अपनी प्रेरना दायक और उन्नत शील मिशन को जारी रखते हुए उनका एक छोटे से गाव से लेकर देश के सर्वोच सैन्य सम्मान तक का सफर उनकी अटूट भावना और समर्पन का एक प्रमान है कारगिल युद्ध में शहीद हुए वीर भारतिय सैनिकों और ग्रेनेडियर योगेंदर सिंह यादव को सला आपकी वीरता और बलिदान ने हमें गर्व और प्रेना दी है ताइगर हिल पर आपकी बहादूरी और साहस ने देश की रक्षा की आपकी यादें हमारे दिलों में हमेशा जीवित रहेंगी जय हिंड